हेलो स्टूडेंट्स, जीव विज्ञान के इस वीडियो में आपका स्वागत है। पादप जगत अध्याय के अंतर्गत इससे पहले वाले वीडियोस में हमने एल्गी और ब्रायोफाइट्स के विषय में पढ़ा है। एल्गी और ब्रायोफाइट्स पादप जगत के ऐसे समूह हैं जिनमें पादपों में जड़, तना और पत्तियां नहीं पाई जाते हैं और इन पौधों में संवहन ऊतक, जाइलम और फ्लोएम भी अनुपस्थित होते हैं। तो आज इनसे अधिक विकसित पौधे Pteridophytes के विषय में इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। टेरिडोफाइटा के अंतर्गत ऐसे पादप आते हैं जिनमें जड़, तना और पत्तियां पाई जाती हैं, साथ ही इनमें संवहन ऊतक, जाइलम और फ्लोएम दोनों ही उपस्थित होते हैं। साथ ही ये ऐसे पादप हैं जिनमें कुछ विशेषताएं नहीं पाई जाती, जैसे कि इनमें पुष्प नहीं पाए जाते हैं, तो ये पुष्प रहित संवहनी पौधे होते हैं। तो इस तरह से अगर Pteridophytes की बात करें तो टेरिडोफाइटा के अंतर्गत संवहन ऊतक युक्त अपुष्पोद्भिद या जिन्हें हम संवहनी अपुष्पोद्भिद या वेस्कुलर क्रिप्टोगैम्स कहते हैं, ऐसे पौधे आते हैं। इनमें संवहन ऊतक जाइलम और फ्लोएम पाए जाते हैं, लेकिन जाइलम में जाइलम वाहिकाएं या जाइलम वेसल्स और फ्लोएम में सह कोशिकाएं या कंपेनियन सेल्स अनुपस्थित होते हैं। अगर हम बात करें जाइलम और फ्लोएम की, तो जाइलम चार प्रकार के सेल्स से मिलकर बना होता है। उनमें से नंबर पहला है जाइलम वाहिनिका। नंबर पहला है जाइलम वाहिनिका, जिसे जाइलम ट्रेकिड्स भी कहते हैं, और दूसरा है जाइलम वाहिका। तीसरे प्रकार का जो सेल है वह है जाइलम तंतु, जिसे जाइलम फाइबर भी कहते हैं, और चौथे प्रकार के जो जाइलम कोशिकाएं होती है वो जाइलम है पेरेन्काइमा। तो पौधों में चार प्रकार की जाइलम कोशिकाएं पाई जाती हैं, जाइलम वाहिनिकाएं, जाइलम ट्रेकिड्स, जाइलम वाहिका या जाइलम वेसल्स, जाइलम तंतु या जाइलम फाइबर्स और जाइलम पेरेन्काइमा। इन चारों में से टेरिडोफाइटा में जाइलम वाहिका अनुपस्थित होती है, अर्थात जाइलम वेसल्स नहीं पाए जाते। इसी तरह से अगर फ्लोएम की बात करें तो फ्लोएम भी चार प्रकार के कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं। नंबर पहला चालनी नलिकाएं या इन्हें हम सीव ट्यूब्स भी कहते हैं। दूसरा सहचर कोशिकाएं या सह कोशिकाएं, जिन्हें हम कंपेनियन सेल्स भी कहते हैं। तीसरा है फ्लोएम तंतु या फ्लोएम फाइबर, और चौथा है फ्लोएम पेरेनकाइमा। तो चालनी नलिकाएं या सीव ट्यूब्स, सहकोशिकाएं या कंपेनियन सेल्स, फ्लोएम तंतु या फ्लोएम फाइबर और फ्लोएम पेरेनकाइमा, इन चारों में से सहकोशिकाएं टेरिडोफाइटा में नहीं पाई जाती। तो टेरिडोफाइटा में जाइलम और फ्लोएम तो उपस्थित होते हैं, लेकिन जाइलम में जाइलम वाहिका या जाइलम वेसल्स और फ्लोएम में सहकोशिकाएं या कंपेनियन सेल्स अनुपस्थित होते हैं। पादप शरीर जड़, तना और पत्ते में विभक्त होता है। तो टेरिडोफाइटा के अंतर्गत ऐसे पादप आते हैं जिनमें वास्तविक जड़, तना और पत्तियां उपस्थित होती हैं। ये ऐसे पादप हैं जो ठंडे, गीले, नम और छायादार स्थानों में ही पाए जाते हैं। इनका मुख्य पादप बीजाणु उद्भिद या स्पोरोफाइट होता है। इससे पहले हमने एल्गी और ब्रायोफाइट्स के विषय में पढ़ा था। उन दोनों में ही पादप शरीर युग्मकोद्भिद या गेमेटोफिटिक होता है, अर्थात जो पादप शरीर होता है वह हैप्लोइड होता है, एन नंबर ऑफ क्रोमोसोम उसमें होते हैं। तो टेरिडोफाइटा में पादप शरीर बीजाणुद्भिद या स्पोरोफाइट मुख्य होता है। तो जो मुख्य पादप होता है वह डिप्लोइड होता है। इसमें क्रोमोसोम की संख्या टू एन होती है, अर्थात इनमें जो मुख्य पादप होता है वह स्पोरोफाइट होता है। इन पादपों में पुष्प व बीज नहीं बनते हैं, तो पुष्प रहित और बीज रहित पादप होते हैं Pteridophytes, अतः इन्हें बीज रहित पादप कहा जाता है। बीजाणु बीजाणुधानियों में विकसित होते हैं। बीजाणुधानियां विशेष प्रकार की पत्तियों पर बनती हैं जिन्हें बीजाणु पर्ण कहते हैं। अगर हम Pteridophytes की बात करें तो टेरिडोफाइटा में इस प्रकार से पत्तियां उपस्थित होती हैं। अगर हम इन पत्तियों की बात करें, इन पत्तियों में इस प्रकार से पत्ती की जो संरचना होती है कुछ कुछ इस प्रकार की इस पर पत्तियां पाई जाती हैं। इस प्रकार अगर हम पत्तियों की बात करें तो इस प्रकार की पत्तियां उपस्थित होती हैं और इन पत्तियों में इस प्रकार की पत्तियां ऐसे होंगी और इन पत्तियों में कुछ संरचनाएं होती हैं। अगर हम संरचनाओं को यहाँ पे बनाएं डायग्राम में अलग कलर से, तो कुछ इस प्रकार की संरचनाएं उपस्थित होते हैं पत्तियों में। तो Pteridophytes में इस प्रकार की पत्तियां पाई जाती हैं और इन पत्तियों में कुछ ऐसी संरचनाएं होती हैं जिनके अंदर बीजाणु बनते हैं। तो इन संरचनाओं को बीजाणुधानी कहते हैं। इन संरचनाओं को बीजाणुधानी कहते हैं और इन संरचनाओं के अंदर बीजाणुओं का निर्माण होता है। इस प्रकार से अगर देखा जाए तो इन संरचनाओं के अंदर बीजाणुओं का निर्माण होता है। तो ऐसी संरचनाएं जो पत्तियों में पाई जाती हैं, उन जिन संरचनाओं के अंदर बीजाणु बनते हैं तो उन संरचना को बीजाणुधानी कहते हैं और इन्हीं बीजाणुधानी के अंदर स्पोर्स या बीजाणु बनते हैं। तो ऐसी पत्तियां जिनमें बीजाणुधानियां पाई जाती हैं तो इन पत्तियों को बीजाणु पर्ण कहते हैं।
बीजाणु अंकुरित होकर युग्मकोद्भिद पौधा बनाता है। इस तरह से बीजाणु अंकुरण के द्वारा युग्मकोद्भिद पौधा बनाता है। युग्मकोद्भिद पर नर जननांग पुंधानी व स्त्री जननांग स्त्रीधानी उपस्थित होते हैं। अगर हम बात करें बीजाणु की, तो बीजाणु अंकुरित होकर युग्मकोद्भिद बनाता है। तो इस तरह से अगर इनके युग्मकोद्भिद की बात करें, Pteridophytes की अगर युग्मकोद्भिद की बात करें, तो करीब करीब इस प्रकार की जो इनकी संरचना होती है, यहाँ पर जैसे ये ये पुंधानी है और यहाँ पर कहीं इनमें स्त्री धानी भी उपस्थित होगी। इस तरह से अगर बात करें युग्मकोद्भिद की, तो बीजाणु के अंकुरण के द्वारा युग्मकोद्भिद का निर्माण होता है। युग्मकोद्भिद जो अवस्था होती है उसे प्रोथैलस कहते हैं। युग्मकोद्भिद पर नर जननांग को पुंधानी और मादा जननांग को स्त्रीधानी कहते हैं। और जो ये युग्मकोद्भिद है वह युग्मकोद्भिद एक थैलस के आकार का होता है और इस थैलस को प्रोथैलस कहते हैं। और यह एक उभयलिंगी संरचना होती है जिसमें नर जननांग और मादा जननांग दोनों ही पाए जाते हैं। इनमें जो नर जननांग है, नर जननांग पुंधानी के द्वारा नर युग्मक पुमणु का निर्माण होता है और स्त्री धानी के द्वारा मादा युग्मक अंड कोशिका का निर्माण होता है। तो इस तरह से पुंधानी में नर युग्मक पुमणु बनता है और स्त्री धानी में मादा युग्मक अंड कोशिका का निर्माण होता है। अगर दोनों मिल जाते हैं तो दोनों के मिलने से युग्मनज का निर्माण होता है और युग्मनज आगे परिपक्व होकर बीजाणु उद्भिद पौधा बनाता है। तो इस प्रकार से अगर हम बात करें टेरिडोफाइटा की, तो टेरिडोफाइटा में सबसे पहले इनमें जो मुख्य जो शरीर है, पादप शरीर है, वह बीजाणु उद्भिद है। बीजाणु उद्भिद में बीजाणु बनते हैं और जब बीजाणु अंकुरित होते हैं तो बीजाणु अंकुरित के द्वारा युग्मकोद्भिद का निर्माण करते हैं। और ये युग्मकोद्भिद उभयलिंगी होते हैं, नर और मादा जननांग इसमें उपस्थित होते हैं। नर जननांग को पुंधानी और मादा जननांग को स्त्रीधानी कहते हैं। तो नर युग्मक और मादा युग्मक के मिलने से यहाँ फिर जायगोट का निर्माण होता है और जायगोट आगे परिपक्व होकर पुनः बीजाणु उद्भिद का निर्माण करते हैं। तो इस प्रकार से बीजाणु उद्भिद से यहाँ पर युग्मकोद्भिद अवस्था और युग्मकोद्भिद से यहाँ पर बीजाणु उद्भिद अवस्था आती रहती है। तो इसी को ही हम अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन या पीढ़ी एकांतरण कहते हैं। तो इस तरह से पीढ़ी एकांतरण का गुण भी टेरिडोफाइटा में देखने को मिलता है। अधिकांश टेरिडोफाइटा में एक ही प्रकार के स्पोर होते हैं। इनमें आकार में जितने भी स्पोर होते हैं सब एक ही आकार के होते हैं, तो ऐसे स्पोर को समबीजाणु कहते हैं। लेकिन कुछ Pteridophytes ऐसे हैं जैसे कि सिलेजिनेला, साल्विनिया, मार्शिलिया आदि। ये ऐसे Pteridophytes हैं जिनमें दो प्रकार के बीजाणु बनते हैं, एक आकार में बड़े होते हैं जिन्हें वृहद या बड़े स्पोर कहते हैं या मैक्रोस्पोर कहते हैं। इनके द्वारा मादा युग्मकोद्भिद का निर्माण होता है। और दूसरे प्रकार के जो स्पोर होते हैं काफ़ी आकार में इनसे छोटे होते हैं, उनके द्वारा नर युग्मकोद्भिद या मेल गैमेटोफाइट का निर्माण होता है। तो इस तरह की अवस्था जिनमें दो अलग अलग प्रकार के बीजाणु, एक बड़ा आकार का एक दूसरे छोटे आकार का, ऐसे पाए जाते हैं, तो इन्हें हम विषम बीजाणु कहते हैं। तो इस तरह से वृहद बीजाणु से मादा युग्मकोद्भिद और लघु बीजाणु से नर युग्मकोद्भिद का निर्माण होता है, अर्थात मैक्रोस्पोर से फीमेल गैमेटोफाइट और माइक्रोस्पोर से मेल गैमेटोफाइट का निर्माण होता है। तो इस प्रकार के पौधे जिनमें विषम बीजाणु अवस्था पाई जाती है उनमें मादा युग्मकोद्भिद अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए पैतृक स्पोरोफाइट से जुड़ा रहेगा। तो इस प्रकार ये एक पौधा है, इसमें मादा युग्मकोद्भिद अभी भी पैतृक पौधे से जुड़ा हुआ है। तो जो मेल गैमेटोफाइट के नर जनन अंग पुंधाने से पुमणो आएगा और यहाँ पर मादा युग्मक अंडा कोशिका से आगे जुड़ जाएगा। इस प्रकार इनके दोनों के जुड़ने से निषेचन की क्रिया के फलस्वरूप जायगोट का निर्माण होगा। तो जायगोट अभी मादा युग्मकोद्भिद में विकसित होगा और इस प्रकार मादा युग्मकोद्भिद में युग्मनज का विकास प्रारंभ हो जाएगा और युग्मनज से एक नया शैशव भ्रूण विकसित होता है। यह घटना टेरिडोफाइटा को बीजी प्रकृति की ओर ले जाती है। तो काफी इंपॉर्टेंट एक टर्म है। इस तरह से जो युग्मनज बना वह युग्मनज मादा गैमेटोफाइट में ही बना और वह मादा गैमेटोफाइट या मादा युग्मकोद्भिद वह अभी स्पोरोफाइट के ही ऊपर है। तो इस तरह से यह एक प्रकार से जिस तरह से जो बीजी पौधे होते हैं जिनमें बीज बनते हैं उनमें पौधे में बीज विकसित होते हैं, तो इसी तरह की स्थिति यहाँ पे टेरिडोफाइटा में दिखाई देती है। इसी को ही हम क्या कहते हैं कि सीड हैबिट ऑफ Pteridophytes कहते हैं। तो युग्मनज से अब एक नया शैशव भ्रूण विकसित होता है। तो यह घटना टेरिडोफाइटा को बीजी प्रकृति की ओर ले जाती है। इससे यह साबित होता है कि टेरिडोफाइट से ही जिम्नोस्पर्म का विकास हुआ है। इन पौधों में निश्चित पीढ़ी एकांतरण देखने को मिलता है। हमने यहाँ पे देखा कि जो स्पोरोफाइटिक पौधा है उसमें स्पोर्स बनते हैं और स्पोर्स से गेमेटोफाइट्स बनते हैं और गेमेटोफाइट्स में मेल और फीमेल गैमेट्स बनेंगे और मेल और फीमेल गैमेट्स पाइस आपस में जुड़ेंगे, जाइगोट बनेगा और उससे आगे फिर और स्पोरोफाइट बनेगा। इस तरह से स्पोरोफिटिक अवस्था और गैमेटोफिटिक फेज दोनों ही आपस में एक दूसरे के बाद क्रम में आते रहेंगे। तो इसी को ही पीढ़ी एकांतरण या अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन कहते हैं। यहाँ आप देखेंगे कुछ Pteridophytes के उदाहरण हैं, लाइकोपोडियम, सिलेजिनेला, मार्सिलिया, ड्रायोप्टेरिस या फर्न और इक्विसिटम। अगर हम बात करें इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस की तो जो फर्न है, जो फर्न है इसका प्रयोग सजावटी पौधों के रूप में किया जाता है। कुछ इसके डायग्राम्स हैं जो कि एनसीईआरटी बुक्स में दिए हुए हैं, सिलेजिनेला और यहाँ पे ये इक्विसिटम है और इस तरह से यहाँ पे ये फर्न का डायग्राम है और ये है साल्विनिया। तो ये, ये साल्विनिया का डायग्राम है।